हलो फ्रेंड्स आए आगे बात करते हैं आर कमांडर में एक बार शुरू से रिखते हैं मेरे पास आर कमांडर पैकेज इंस्ट्रॉल है चेक कर लेते हम यहां से package rcmdr rcommander रैट तो यहां पे rcommander और कमांडर के अंदर कुछ menu अभी तक हम discuss कर चुके हैं जिसमें हमने summary, contingency table, mean, proportion, variance, non-parametric test यहां तक हम कर चुके हैं और अब हम discuss करते हैं dimension analysis को तो इससे पहले मैं एक file import कर लेता हूँ excel की file है इसका नाम है del ये पीछे मी कई वीडियो में मैंने यही file यूज की है clean file है काम करना थोड़ा सा इसमें easy है चीलें दिखाना तो view कर लें अच्छा, attach नहीं हुई है import excel file का नाम है del okay मैं निशाद ये file कर दे थी yes file attach हो गई है और इसमें हम देखते हैं अभी dimension के अंदर 5 हैं यहाँ पे scale, reliability, principle component पहले principle component से शुरू करते हैं और यही file मैंने SPSS में भी खौल रखी है तो SPSS में हम जब शुरू करते हैं तो SPSS कैसे शुरू करता है actually हम इसको देखते हैं तो सबसे पहले तो SPSS बोलता है जितनी statement है उतने factor हम extract करें like 11 और कोई rotation नहीं, कुछ भी नहीं तो यह हमरे पास एक table आती है और इस table से हम फिर rotation निकालते हैं community निकालते हैं eigen value निकालते हैं, decisions लेते हैं more than one पे, right? तो जिस तरह से मैंने यहाँ पर किया और देखा eigen value तीन की एक से ज़्यादा है यही चीज हम R में करने वाले हैं तो principal component का exactly यही मीनिन है principal component और कुछ options में screen plot वोगरा है correlation के उपर काम करे और option ही नहीं है यहाँ पे तो okay, output यहाँ आता है यह जो चीज है, इसका नाम है component loading या principal component यह क्या है, यह मैं आपको एक अलग वीडियो में दुबारा से बताऊँगा अभी हम यह देखते हैं कि component variance, मतलब eigen value 5.73, तो तीन तीन दिख रहे हैं मुझे एक से जयदा, 5.73 है मैं match कर लेता हूँ, 5.73 1.88, 1.165 correct, तीन जयदा है तो यहाँ से मुझे सिर्फ यही knowledge मिला, क्यार इससे भी पता लग रहा है cumulative, first का है 52, दूसरे का 69 तीसरे का 79, 84 यह 100% हो जाएगा यह table हमें principal component की सिरफ यह बता रही है कि तीन factor हैं जो हमें extract करने चाहिए principal component तो use कर सकते हैं लेकिन अब थोड़ी से आगे limitation है जब हम आगे चलते हैं और factor analysis लगाते हैं तो अब हमारा output वो नहीं आने वाला verymax है, बाकी कोई option है नहीं ओके, अब यह पूछ रहा है कितने factor तीन, तो अब हम expect करेंगे हमारा output है SPSS जैसा, 693, etc चेक करते हैं, क्या यह आएगा 693 factor analysis, reset करके तो rotation कर लेते हैं by default यहाँ पर PCA method ही है और यह भी नहीं करते हम तो हमारा rotation के बाद आ रहा है 798, 816 और यहाँ कितना रहा है, 693 यह क्या हुआ, देखिए यह जब मैंने RK की playlist बनाई थी RStudio वहाँ भी यह बात बताया था, factor analysis के इतने ज़्यादा function है बहुप ज़्यादा है इतने package है हर एक के अंतरा अलग-अलग है like कहीं FA मिलेगा, कहीं PCA मिलेगा print comp मिलेगा, fact channel मिलेगा यह जो fact channel है fact analysis, यह यूज करता है actually MLE method तो अगर आप अगर आप यूज करते हैं यहाँ पर और not rotation extraction में अगर आप principle not this, maximum likelihood अगर आप use करें तो कुछ आएगा हमारा यह देखते हैं, rotated 693, 723, 852 match किजिए 723, 852, etc loading 2.8, 2.64 loading check कर लेते हैं 2.8, 2.64, 2.53 ठीक है, total मिलागे 73%, यह जो हम एक limitation बोल सकते हैं अब इसे, कि R commander में जो factor analysis है यह सिरफ MLE method से है यानि अगर आपको use करना है यह SPS suggest output principal component तो principal component तो कर सकते हैं पर उसे आप factor analysis रन नहीं कर सकते दोनों में फर्क है principal component में, factor analysis में तो यह एक limitation है यहां पर आप खेर कुछ नहीं कर सकते हैं अगर यह आप maximum likelihood यूज करते हैं then it's good for you otherwise आपको R studio में जाके print comp यूज करना पड़ेगा principal component के लिए so limitation है यह एक principal component किया है यह मैं आपको एक separate वीडियो में बताऊँ को तो यहां रुकते हैं thank you